आप सभी का फिर से स्वागत है कॉम्पेटिशन कम्यूनिटी में मैं हूँ अभी शेक गवारहा और हम डील कर रहे हैं करंट अफेस वाना वीकली बेसिस इस हफते हमने अभी तक सब्सक्राइब कर सकते हैं अपने अग्जाम में आईए देखते हैं सबसे पहला है विच पार्टी रीसेंट्ली वान दे जन्रल एलेक्शन ऑफ युनाइटेट किंग्डम इन जुलाई टी जुलाई 2024 हाल ही में किस पार्टी ने जुलाई 2024 के युनाइटेट किंग्डम के आम चुनाओं जीते हैं याने की हाउस of common और ठीक है आगे चलते हैं यह वी एक वैक्वेश्चन हमारे पास तो ऑप्शन सामारे पास में हैं लेबर पार्टी चंजर्वेट पार्टी लिब्रल पार्टी लिब्रल डेमोक्रेट्स या फिर इन में से कोई नहीं आप लोग साथ साथ अपना जवाब देते चलेंगे ताकि अंत में आप सभी क्या कर सकें अपना स्वा मुल्यांकन कर सकें ठीक है लेबर पार्टी गंजर्वेटिव पार्टी लिब्रल डेमोक्रेट्स या फिन नन ऑफ दी अबव तो हाल ही में जो जुलाई दोजार चौबिस में तीन जुलाई दोजार चौबिस को युनाइटेट किंग्डम्स की जनरल असेम्बली के इलेक्शन्स हुए हैं माफ किजेग स्टार्मर के नेत्रित्व वाली जो पार्टी है उसने क्या किया है 411 सीट्स जीत करके एक लैंड्स लाइड विक्ट्री पाई है किसके उपर में कंजर्वेटिव पार्टी जो की पूर्व आपके प्रधान मंत्री शुनक रिशी सुनक के नेत्रित्व वाली पार्टी है इसे हरा करके क्या किया है इसने कीर स्टार्मर को बना दिया गया है क्या ब्रटेइन का नया प्रधान मंत्री हाउ मैं нее sits are there in टोटल इन बिटिश प्रिटिश संसद में कुल मिला करके कितने सीट से यहां पर यह सवाल अधूरा है यहां पर पूछा जा रहा है हाऊस ओफ कॉमन में हाउस ओफ कॉमन में या फिर जो वहां की क्या है निचली सदन है कि निचली सदन विटेन की उसमें कुल मिला करके कितने सीट से यह पूछे जा रहे हैं 450, 550, 650 या फिर 750 450, 550, 650 या फिर 750 कितने सीट से बिरिटिश पारलियमंट के आउस ओफ कॉमन में तो यहां पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 650 जिसमें से 411 सीट जीता है किसने कीर स्टार्मर के नेत्रित वाली लेबर पार्टी ने किसने लेबर पार्टी ने कीर स्टार्मर की लेबर पार्टी ने आगे चलते हैं वाट आर दा नेम्स आफ अपर हाउस और लोवर हाउस ऑफ ब्रिटिश पार्लियमेंट ब्रिटिश संसद के उपरी सदन और निचले सदन के नाम क्या है क्रमशा, House of Commons and House of Lords क्रमशा, House of Lords and House of Commons लोग सभा, राज सभा रिसपेक्टेवली या फिर राज सभा और लोग सभा रिस्पेक्टेवली तो British Parliament के पहला क्या पूछ रहा है Upper House और फिर Lower House का नाम क्या है ये पूछा जा रहा है क्योंकि ये बहुत चर्चा का विशह है आपके जुलाई महिने के लिए इसलिए इस प्रकार के सवाल आप अगामी एक दो महिने तक उम्मीद कर सकते हैं One Day Exams में क्योंकि हमारे भारत में जो पार्लियमेंटरी फॉर्मओं है वह कहीं न कहीं उसका जो जनक है वो ब्रिटिछ पार्लियमेंट ही है क्योंकि इससे क्या बोला जाता है humans पॉर्म आफ गॉवर्मेंट का अइसंति प्रिब्स अधे प्रियं में accumulate तो यहां पर आप लोगों के लिए अप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर याने कि हाउस ओफ लॉड्स और हाउस ओफ कॉमन्स रिस्पेक्टिवली ठीक है तो जो उच्च सदन है ब्रिटिश पालियमेंट का उसे हाउस ओफ लॉड्स कहा जाता है जबकि जो निचला सदन है उसे कहा जाता है क्या हाउस ओफ कॉमन्स अगला देखते हैं वूचेर्ड दरी सेन्ट कोलंबो प्रेस हेल एड़ जिनेवा तूथाउजन ट्वेंटीफोर जिनेवा सुट्जर लैंड इन टू थाउजन ट्वेंटीफोर फॉर्थ जुलाई चार जुलाई दोहजार चौबिस को कोलंबो प्रोसेस का अध्यक्षता किसने किया और यह कोलंबो प्रोसेस की जो मीटिंग थी यह और्गनाइस कहां होई है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में ओप्षण ए इंडिया ओप्षण भी सुट्जरलैंड ओप्षण सी चाइना आप्शन नमबर डी कोलंबिया कमबोडिया तो जो आपके कोलंबो प्रेस है यह साउथ कि एड्ट साउथ इस्ट एशिया के बारा देशों का एक क्या है संग है या फिर एक ग्रूप है दक्षिन एवं दक्षिन पूर्वी एशिया के 12 देशों का क्या है एक संग है जो क्या करते हैं यह माइग्रेंट को क्या करते हैं प्रोवाइट करते हैं पूरे दुनिया में जहां भी आपके प्रवासी मजदूरों की जरुरत होती है वहां पर मजदूर प्रोवाइड करने वर्तमान में दोजार चौबिस में चार जुलाई को इनका एक क्या हुआ मीटिंग हुआ जिनेवा स्विट्जर लैंड में और इसकी चेर्मेंशिप पहली बार हमें मिली है भारत को सन 2003 में कोलंबो प्रेस का गठन किया गया था और उसके बाद से अभी तक में पहली बार हमे क्या मिला है इसका चेर्मेंशिप अध्यक्षिता करने का मौका मिला है तो आप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारे लिए क्या अंसर अगला क्वेशन देखते हैं कोलंबो प्रोसेस के बारे में क्या सत्य नहीं है मतलब यहां पर क्या पूछ रहा है कौन सा कथन गलत है यह बिलकुल भारत इसकी स्थापना के बाद पहली बार जुलाई दोहजार चौबिस में बैठक की अध्यक्षता करेगा यह भी बिलकुल सही है तो ऑप्शन हो जाएगा भी हमारा आंसर जबकि यही ऑप्शन हो जाएगा हमारे लिए ऑप्शन गलत क्योंकि इसका गठन कब हुआ है ठीक है अगला क्वेशन देखते हैं हूँ एज रिसेंटली बिन अपॉइंटेड एज न्यू फॉरन से क्रेटरी टू गवर्मेंट ऑफ इंडिया याने की हाल ही में भारत सरकार के नय विदेश सचिव के रूप में निम्न में से किने नियुक्त किया गया है ऑप् इनमें से कोई नहीं विक्रम मिस्त्री राजिंदर खन्ना बुधाना शिवननन्दा या फिर इनमें से कोई नहीं किने भारत सरकार का विदेश सचिव कोशित किया गया है जो हमारे क्या रहे है एक्स डेप्यूटी एन एस ए नैशनल सेक्योरिटी एडवाइजर भी रहे है विक्रम मिस्त्री राजिंदर खन्ना बुधाना शिवननन्दा या फिर नन आफ दी अबव तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे अंसर विक्रम मिस्त्री को हमारे भारत सरकार का क्या बना दिया गया है विदेश सच्छिव बना दिया गया है अब उनकी जगह डेप्यूटी एनसे कौन बन गये हैं यही आपका अगला सवाल है who has been appointed as National Security Advisor of India, Deputy National Security Advisor, Deputy NSE of India उप राश्ट्रिय सुरक्षा सलाकार के रूप में किने नियुक्त किया गया है A. अजीट डुवाल, Option B. सुरेश मलहुत्रा, C. विक्रम मिस्त्री या फिर D. राजिंद्र खन्ना अभी हमने देखा Option C. जो है विक्रम मिस्त्री इन्हें क्या बना दिया गया है Foreign Secretary मतलब विदेश सचिव विदेश क्या बना दिया गया है और पहले यह क्या थे हमारे Deputy NSA थे और इनहीं के जगह में Option D. राजिंद्र खन्ना को अब क्या बना दिया गया है Deputy NSA बना दिया गया है आप लोगों के लिए बहुत जादा important हो जाएगा यह सवाल अगला सवाल देखते हैं Which cricket player became the first player of India to top the ICC T20 All-Rounders list याने की कौन सा cricket खिलाडी ICC T20 All-Rounders की सूची में शीर्च स्थान पर पहुचने वाला भारत का पहला खिलाडी बन गया है VVIMP है यह Very very IMP question विराट कोहली, हार्दिक पांडिया, शुबमन गिल या फिर स्मृती मंधाना विराट कोहली, हार्दिक पांडिया, शुबमन गिल या फिर स्मृती मंधाना वो कौन से हमारे भारती प्लेयर है जो ICC T20 के All-Rounders की लिस्ट में टॉप पर पहुच गये हैं कौन हैं वो विराट कोली, हार्दिक पांडिया, शुबमन गिल या फिर स्मृती मंधाना ये हैं आपके option number B, हार्दिक पांडिया ठीक है? चलिए अगला question देखते हैं निम्न लिखित में से कौन उलम्पिक में भारत का प्रतिनिधित्य करने वाले भारत के पहले विधायक बन गये हैं वू अमंग्स्ट फॉल्विंग बिकेम फिर्स्ट मेंबर ओफ लेजिसलेटिव असेम्बली फ्रॉम इंडिया टू रीप्रेजेंट इंडिया इन उलम्पिक्स श्रेयसी सिंग बूधाना शिवननदा कृति अगरवाल या फिर सुर्मया शाहा भारत की पहली विधायक या फिर भारत के पहले विधायक जो उलम्पिक्स में भारत का प्रतिनिदित्व करेंगे श्रेयसी सिंग बूधाना शिवननदा कृति अगरवाल सुर्मया शाहा यह है आपके option number A श्रेयसी सिंग श्रेयसी सिंग जो की बिहार के बिहार के जामुई जामुई विधान सभा से है विधान सभा से निर्वाचित है क्या है निर्वाचित विधायक है और किनकी सुपुत्री है यह यह है आपके दिग विजय सिंग की की सुपुत्री है यह अब अगला चलते हैं अगला सवाल हमारे पास में जो है वो है हाउ मैनी कीर्थी चक्र और शौरी चक्राज है विए गिवन बाइ गौवर्मेंट ऑफ इंडिया इन ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर याने की दोहजार चॉबिस में भारत सरकार ने कितने कीर्थी चक्र और शौरी चक्र प्रदान किये हैं प्रदर्शन करने के लिए किने कितने खीर्थी चक्रों और कितने शौरी चक्रों से सम्मानित किया गया है हमारे जो फूर्सेस के सेना के हमारे सेना नायक है उनको 26 और 10 क्रमशह क्रमशह 10 और 26 क्रमशह 25 या फिर क्रमशह 10 और 10 याने की ऑप्शन नमबर A 26 किर्थी चक्र 10 शौरी चक्र अप्शन नमबर B 10 किर्थी चक्र 26 शौरी चक्र अप्शन नमबर C 25 किर्थी चक्र 25 शौरी चक्र अप्शन नमबर D 10 किर्थी चक्र और 10 शौरी चक्र तो यहाँ पर हमारे लिए कौन सा वो option सही है कितने किर्थी चक्र और कितने शौर चक्र कुल मिला करके हमारे 36 गैलेंटरी पीस टाइम गैलेंटरी एवार्ट्स दिये गए है जिन में से 10 किर्थी चक्र है और 26 शौर चक्र है तो हमारे पास में option number हो जाता है क्या? B हमारा answer हो जाता है Option number क्या answer हो जाएगा? B हमारे लिए answer हो जाएगा अगला चलते हैं question number 11 How many किर्थी चक्राज and शौर चक्राज have been awarded posthumously? कितने कीर्थी चक्र और शौर चक्रों को मरणो परांत प्रदान किया गया है क्रमशा साथ और 10 किसाथ सौर्य चक्र या फिर डी दस और दस यानिकि दस किरती चक्र और दस और चक्र को क्या किया है मरनों परांथ प्रदान किया गया है कि यहां पर हमारे लिए option number c हो जाएगा हमारा answer क्योंकि कुल दस किरती चक्रों में से 7 कुल 7 और वहीं जो शॉर चक्र है इसे कितना सेवन आउट ओफ ट्वेंटी सिक्स को क्या किया गया है पोस्ट फॉमर्सली को दिया गया है ठीक है तो यहां पर औप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा क्या अंसर चलिये अगला देखते हैं प्रश्न बारवा अंतर राष्ट्रिय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस किस तारिक को मनाया जाता है on which date is international plastic bag free day is celebrated 1st July, 2nd July, 3rd July, 4th September 1st July, 2nd July, 3rd July या फिर 4th September International Plastic Bag Free Day अंतर राष्ट्रिय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस 1st July, 2nd July, 3nd July, 4th September यहाँ पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा option number C 3nd July को प्रती वर्ष 2009 से एक NGO, Non-Governmental Organization जिसका नाम क्या था? Bag Free World द्वारा पहली बार इसे मनाया गया था उसके बाद से इसे प्रती वर्ष 3 जुलाई को क्या किया जाता है? एक जागरुकता दिवस के रूप में मनाया जाता है जिसमें जो use and throw वाले plastics होते हैं use and throw plastic उसके use को क्या करने को कहा जाता है? discourage किया जाता है मतलब उसके use को कम करने को जागरुक किया जाता है लोगों को और आखरी क्वेस्टन हमारे पास में है विश्व खेल प्रेस दिवस हर साल कब मनाया जाता है वेन इस वर्ल्ड स्पोर्ट्स प्रेस डे एवरी यह सेलिब्रेटेड फर्स जुलाई सेकेंड जुलाई थर्ड जुलाई या फोट सेप्टेम्बर फर्स जुलाई सेक यह उन्निस सो निन्यानवे से उन्निस सो निन्यानवे से वर्ल्ड प्रेस कॉन्फरेंस द्वारा क्या किया जाता है प्रतिवर्ष मनाया जाता है और यह कब मनाया जाता है तीन जुलाई को प्रतिवर्ष मनाया जाता है तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ह हो जाएगा क्या option number कि सी तो यहां पर हमारे लिए जो बहु विकल्पिय प्रश्णों का आज का सेशन था यह खतम होता है अगले हफ़ते हम फिर से आप सभी के सामने उपस्तित होंगे जुलाई महिने के दूसरे हफ़ते में याने की साथ जुलाई से ले करके 14 जुलाई तक क में अगए एक 36 गड़ का सब्जेक्टिव दूसरा 36 गड़ का mcq फिर national international सब्जेक्टिव और national international क्या mcq तब तक हमारे साथ बने रहेंगे हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करेंगे बैल आइकन जरूर प्रैस कर लेंगे तैंकिउ अगर आप चाहते हैं अपने केरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेब साइट के केरियर पेज पर विजिट करें अथ्वा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक प झाल